Praise the Lord. फिर एक बार मैं पास्टर Manoj शाहू आपका स्वागत अभिनंदन करता हूँ। प्रियो, आज हम बात करेंगे कि एक कलीसिया में कौन सी कौन सी प्रार्थनाएँ होनी चाहिए। यानी हम काफ़ी प्रकार की एक्टिविटीज़ को करते हैं, काफ़ी प्रकार की प्रार्थना सभा जो है हमारी कलीसिया में चलती है और वो सभी सभा अच्छी है, उसमें उसमें क्या कहते हैं ना, कोई गलत चीज़ नहीं है। हम जब भी मिलते हैं हम प्रार्थना करते हैं, हम वचन शेयर करते हैं, हम वचन सुनते हैं, हम मध्यस्थी करते हैं, हम उपवास करते हैं। ये बहुत ही अच्छी और सुंदर बात है। लेकिन उनमें और भी कुछ चीज़ों को हमें इन दिनों में विशेष कर कर ऐड करना चाहिए। देखो, एक कलीसिया में कौन सी कौन सी एक्टिविटीज़ होती है, कौन सी कौन सी प्रार्थनाएँ होती है, आप देख सकते हैं। मैं, मैं रविवार से शुरू करूंगा, संडे सर्विस हमारा होता है। फिर उसके बाद हम देख सकते हैं लीडर्स मीटिंग होता है, फिर हम देख सकते हैं फास्टिंग प्रेयर होता है, फिर हम देख सकते हैं लेडीज मीटिंग होता है, फिर हम देख सकते हैं कॉयर प्रैक्टिस होता है, फिर हम देख सकते हैं नाइट प्रेयर होता है, फिर हम देख सकते हैं मध्यस्थी की प्रार्थना होती है, फिर हम देख सकते हैं कि हमारी जो स-, जो हमारा जो church है वो स्पेशल मीटिंग ऑर्गेनाइज करता है। हम भी ऑर्गेनाइज करते हैं, अ, महीने में एक बार, दो महीने में एक बार prophetic meeting, healing meeting, faith conference और अलग-अलग प्रकार के सभाओं को हम ऑर्गेनाइज करते हैं, हम आयोजित करते हैं। क्या ये सभा गलत है? बिल्कुल भी नहीं, ये सभा बिल्कुल भी गलत नहीं है। लेकिन इन सभाओं के पीछे जो है ना, हम अक्सर जो है दर्शन नहीं जोड़ते हैं और उसी के वजह से वो सभा हो जाती है, भीड़ की भीड़ आ जाती है। लेकिन उसके बाद जिस प्रकार का आउटकम हमें मिलना चाहिए, फ्रूट्स हमें मिलना चाहिए, फल हमें मिलना चाहिए, वो फल हमें नहीं मिलता है। क्यों नहीं मिलता है? क्योंकि उसके पीछे हम दर्शन नहीं रखते हैं। आप सोचिए ना, अब जो लोग मुझे देख रहे हैं, अगर आप पासबान हैं, अगर आप सेवक हैं, आप कितनी सारी सभा कर चुके हैं। अब जो लोग प्रचार के तौर पर बाहर जाते हैं, क्योंकि मैं भी प्रचार के तौर पर बाहर जाता हूं और आगे भी मैं जाता रहूंगा, लेकिन अब जो है ना, मेरा कॉन्सेप्ट थोड़ा सा मैंने चेंज कर दिया है। पहले मैं बहुत जाता था, लगातार तौर पर जाता था, अब मैंने थोड़ा सा कम कर लिया है। अब मैं उनके यहाँ पर जाता हूं जो लोग, अ, फैमिली फ्रेंड्स में आते हैं हमारे, जो लोग हमारे अच्छे मित्र हैं, ताकि हम उनके कलीसिया को तैयार कर पाए परमेश्वर के राज्य में अद्भुत कटनी काटने के लिए। रैंडमली हम कहीं भी नहीं जाते हैं, कोई भी अगर बुलाए तो हम यूँ ही नहीं जाते। क्यों? क्योंकि हमने बहुत सारी सभा की, प्रभु ने अच्छी बात भी की है, ऐसा नहीं कि अच्छी बात नहीं की, प्रभु ने बहुत अच्छी बात की और वो आगे भी करेगा। लेकिन हमारे पास एक उद्देश्य, एक दर्शन होना बहुत ज़रूरी है। उदाहरण के तौर पर मैं इसलिए आपसे बात, बात कर रहा हूं ना, क्योंकि शायद जब मैं ये बात कर रहा हूं या आगे करने पर हूं, आप इन चीज़ों को एक्सपीरियंस करेंगे। अगर आप पासबान हैं, अगर आप सेवक हैं, और आप बहुत एक जगह पर जाकर सेवा करते हैं, बहुत एक जगह पर जाकर प्रचार करते हैं, बहुत सारी जगह पर जाकर संदेश सुनाते हैं। आप सोचिए ना, आपको फ्रूट्स क्या मिले हैं या आप कैसे उन लोगों के जीवन में उन्नति देखते हैं। आप कहोगे नहीं pastor, हम गए वहां पर, हमने प्रचार किया, प्रभु ने अद्भुत काम किया, अब आगे को है ना उनके जो, उनके जो पासबान हैं उनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी कि वो अपने लोगों को कैसे मार्गदर्शन करें। पौलुस ने कभी ऐसे नहीं कहा, यीशु मसीह ने कभी ऐसे नहीं कहा, वो बहुत ध्यानपूर्वक चीज़ों को करते थे। अब हमारे पास जो है ना समय बहुत कम है। आप जान सक, आप जान, अ, जानना चाहोगे शायद कि यीशु मसीह जो है बहुत जल्दी आने पर है और हमें उनका स्वागत करने के लिए, वो तैयार है आने के लिए, लेकिन हमें उनका स्वागत करने के लिए एक बड़े झुंड को तैयार करना बहुत जरूरी है। जो लोगों ने उद्धार नहीं पाया है उन लोगों तक सुसमाचार पहुंचाना और उन लोगों तक सुसमाचार पहुंचाने के लिए जो ऑलरेडी उद्धार पाए हुए लोग हैं उन्हें तैयार करना बहुत जरूरी है, क्योंकि हम एक ही व्यक्ति जो है सभी का उद्धार नहीं करवा सकते हैं। हमारा, हमा, हम सीमित हैं, हमारी कुछ मर्यादा है, हम सीमित हैं और उसी की वजह से हम सभी का उद्धार नहीं कर सकते। तो जिनका उद्धार हुआ है उनको तैयार करना बहुत जरूरी है। तो हमारे church में एक सबसे जो बड़ा एक्टिविटी है या सबसे बड़ा जो, अ, प्रार्थना का जो समय है या फिर सबसे बड़ा जो इंपॉर्टेंट प्रेयर मीटिंग है वो मिस कर देते हैं, और वो क्या है? disciples क्रिएट करना, चेलों को तैयार करना, द मेकिंग ऑफ disciple, चेलों को तैयार करने का जो सभा है वो हम बहुत कम लेते हैं, कभी कभार लेते हैं और नहीं के बराबर लेते हैं, और उसी के वजह से लोग कलीसिया में टिकते नहीं हैं, उसी के वजह से लोग कलीसिया छोड़कर चले जाते हैं, उसी के वजह से बैकस्लाइड हो जाते हैं, उसी के वजह से वे परमेश्वर के बातों को नजरअंदाज करते हैं, उसी के वजह से वो संसारिक जो चीजें हैं ना आज कलीसिया में आ गई। पहले की कलीसिया में ये सब चीज नहीं था, पहले ही कलीसिया में मनोरंजन नहीं होता था, पहले ही कलीसिया में आ, आ, किसी प्रकार का नाटक नहीं होता था, जोक्स नहीं होते थे, पहले ही कलीसिया में आ, किसी भी प्रकार का डांस कंपटीशन नहीं होता था, सॉन्ग कॉम्पिटिशन्स नहीं होता था। क्यों? क्योंकि पहले की कलीसिया इतनी बिजी थी सुसमाचार सुनाने में, प्रार्थना में और चेलों को तैयार करने में, तो उनके पास वक्त नहीं बचता था। लेकिन आज कलीसिया के पास इतना सारा वक्त है। अगर आप कोई मीटिंग्स में चले जाओ, जो ईयरली मीटिंग होती है या फिर क्वार्टरली मीटिंग होती है या फिर मंथली मीटिंग होती है, जब आप वहां पर चले जाओगे तो लोगों के पास बहुत समय होता है। छह घंटा का सभा होता है, उसमें से बीस मिनट या आधा घंटा या एक घंटा प्रचार के लिए दिया जाता है, बाकी पांच घंटा उसमें वर्शिप होता है, उसमें डांस होता है, उसमें, उसमें ढेर सारे चीजें, उस, ढेर सारी चीजें होती है, ढेर सारी चीजें। क्यों? क्योंकि दर्शन नहीं होने के वजह से। मैं इन चीजों के खिलाफ में बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि जो सबसे महत्वपूर्ण जो आपका पॉइंट है, आप उन चीजों को मिस कर रहे हैं, और वो है चेलों को तैयार करना। पूरा बाइबल जो है, पूरा न्यू टेस्टामेंट, नया करार जो है, चेलों को तैयार करने के बारे में कहता है कि कैसे हम चेलों को तैयार करें। लेकिन आज हमारी समस्या ये हो गई है कि हमने चेलों को तैयार करने का जो प्रक्रिया है उसको हमने साइड में हटा दिया है और बाकी सब चीज हम कर रहे हैं। हमें ध्यान देना है हमारी कलीसिया पर। हमारे कलीसिया में हफ्ते में कम से कम एक दिन ऐसा होना चाहिए वो जो दिन चेलों के लिए डेडिकेटेड हो, जो, जो, जो दिन नए चेलों को तैयार करें और जो पुराने चेले हैं उन्हें और अपग्रेड करें, उन्हें और बताएँ, उन्हें परमेश्वर के बातों को कैसे वो अपने जीवन में पूरा करें और कैसे परमेश्वर के राज्य को अपने जीवन के द्वारा फैलाए, उन्हें हमें सिखाना आना चाहिए, उन्हें हमें सिखाना आना चाहिए। जितने भी पासबान हैं आप गंभीर हो जाए। अगर आपको परमेश्वर ने दर्शन दिया है बड़े कलीसिया के बारे में तो आपको स्टडी करना है डिसाइपलशिप के बारे में, चेलों को तैयार कैसे करें उनके बारे में आपको वचन पढ़ना है इस संदर्भ में कि चेले कैसे तैयार होते थे, चेले किस प्रकार सेवा करते थे, एक नया व्यक्ति चेले में कैसे बदलता है। आपको स्वयं स्टडी करना है, आपको स्वयं पढ़ाई करना है और ये एक इंपॉर्टेंट भाग अपने कलीसिया का बना लो। अगर आप महीने में एक बार मीटिंग करते हो तो उस मीटिंग का उद्देश्य ये होना चाहिए कि प्रभु जितने भी नए लोग आए उन लोगों से हम मुलाकात करें और फिर उन लोगों को हम परमेश्वर आपके चेलों में बदलना चाहते हैं, आप हमें मदद और सहायता करिए। ये आपकी प्रार्थना होनी चाहिए, ये आपका दर्शन होना चाहिए। लेकिन आज क्या होता है कि लोग आते हैं और जाते हैं और फिर हम कहते हैं अरे यार हजारों के तादाद में हमने लोगों को प्रचार किया लेकिन आज कोई भी मेरे साथ में नहीं है। ये क्यों ऐसे होता है? क्योंकि हम लोगों को तैयार नहीं करते, हम लोगों को सिखाते नहीं है। आपके जितनी भी एक्टिविटीज हैं उन एक्टिविटीज में एक सबसे जो मुख्य एक्टिविटीज होना चाहिए वो है चेलों को तैयार करना, ना ही वर्शिप प्रैक्टिस, ना ही मध्यस्थी। ये सब चीज़ इंपॉर्टेंट है। मैं वापस कहता हूं, मैं प्रार्थना के खिलाफ नहीं हूं, मैं वर्शिप के खिलाफ नहीं हूं, मैं मध्यस्थी के खिलाफ नहीं हूं। ये सब चीज़ हमें करना है, लेकिन साथ ही साथ जो आपका मुख्य मध्यस्थी क्यों करना है, ताकि प्रभु आप अपने दासों को भेजें, क्योंकि खेत पक चुकी है। हमें स्वामी से प्रार्थना करना है मजदूरों को भेजने के लिए, हमें स्वामी से प्रार्थना करना है। काफी बार मुझे ऐसा लगता है कि हमने स्वामी से प्रार्थना किया कि स्वामी हमारे उद्धारकर्ता, हमारे एकमात्र परमेश्वर प्रभु यीशु, आप मजदूरों को भेजें। यीशु कहते हैं ऊपर से बैठकर, बैठकर कि बेटा मैंने मजदूरों को ऑलरेडी भेजा है, उनको तू सिखा कटनी कैसे करना है, और जब तू उन्हें सिखाएगा कटनी कैसे करना है, वो अच्छे से कटनी काट पाएँगे। परमेश्वर ने मजदूर ऑलरेडी, ऑलरेडी हमें दिए हैं, लेकिन हम मजदूरों को सिखा नहीं पा रहे हैं कटनी कैसे काटे, और उसी के वजह से आज खेत पक कर खराब हो रही है। प्रियो, अपने आपको समय दो यह सिखाने के लिए कि इस समय का सबसे मुख्य जो बात है वो है चेलों को तैयार करना, और उसकी जिम्मेदारी, उसका रिस्पॉन्सिबिलिटी आप अगर उठाओगे तो आने वाले दिनों में आपकी कलीसिया बहुत ही अव्वल दर्जे की कलीसिया होगी। अगर आप इस दर्शन को पालोगे, हर एक चीज़ को साइड में हटाकर कि मुझे चेले तैयार करने हैं, मैं आपसे कहना चाहता हूँ ना, आपकी कलीसिया बढ़ती चली जाएगी, फैलती चली जाएगी। परमेश्वर आपकी कलीसिया में अद्भुत चीज़ों करेंगे। आपका नाइट प्रेयर जो है चेलों को तैयार करने के बारे में, आपकी मध्यस्थी की प्रार्थना जो है चेलों को तैयार करने के बारे में हो, आपका कॉन्फ्रेंस जो है चेलों को तैयार करने के बारे में हो, आपका healing मीटिंग जो है वो चेलों को तैयार करने के बारे में हो, आपका प्रॉफिटिक मीटिंग जो है वो चेलों को तैयार करने के बारे में हो, आपका वर्शिप गैदरिंग जो है वो चेलों को तैयार करने के बारे में हो। हर एक चीज जो है आपकी अगुवाई करनी चाहिए चेलों को तैयार करने के लिए। और जब चेले तैयार होंगे, मैं आपसे कहना चाहता हूं ना, प्रभु यीशु मसीह आपका और आपके हर एक लोगों का इस्तेमाल करेंगे अद्भुत बातों करने के लिए, अपने राज्य को बढ़ाने के लिए। गॉड ब्लेस you. प्रभु आपको बहुत आयक से आशीष दे।